प्याज की कीमतें बढ़ना शुरू हो गई है। इसके प्रमुख वजह महाराष्ट्र, मध्य प्रदेश एवं राजस्थान में प्याज के उत्पादन में गिरावट आने को बताया जा रहा है। महाराष्ट्र में प्याज की अच्छी उपज हुई है, किंतु मध्य प्रदेश एवं राजस्थान में बेमौसम की बारिश के कारण प्याज की पैदावार में गिरावट आई है। कम उत्पादन होने एवं निर्यात फिर से शुरू होने से प्याज के दाम फिर बढ़ने लगे हैं। व्यापार जानकारों के मुताबिक पिछले पंद्रह दिनों में प्याज के दाम में लगभग 50 परसेंट की बढ़ोतरी हो गई है। भारत से श्रीलंका, बांग्लादेश, मलेशिया जैसे देशों को प्याज का निर्यात फिर से शुरू हो गया है। पिछले महीने प्याज के निर्यात पर प्रतिबंध हटाए जाने के बाद नासिक जिले से रोजाना करीब 100 कंटेनर प्याज का निर्यात किया जा रहा है। इससे घरेलू सप्लाई घट गई है। यही कारण है कि प्याज के दाम अब बढ़ने लगे हैं। भाव में वृद्धि होने के बावजूद अभी भी मंडियों में प्याज की आवक कम ही बनी हुई है। मध्य प्रदेश की प्रमुख मंडी नीमच, इंदौर एवं मंदसौर में प्याज की आवक में बढ़ोतरी देखी गई है, किंतु मंडी में अभी भी दागी माल अधिक पहुंच रहा है। दागी माल की ग्राहक में कमी दिखाई दे रही है। कई किसानों ने प्याज का स्टॉक कर रखा था, लेकिन मौसम में ठंडक आने के बाद अब प्याज पर दाग लगना शुरू हो चुका है। ऐसे में मंडी में आ रहा करीब 80 प्रतिशत तक दागी प्याज बिकने के लिए पहुंच रहा है। बांग्लादेश में ईद की लेवाली निकलने से महाराष्ट्र से प्याज का निर्यात किया जा रहा है। मप्र का माल दागी ज्यादा होने से निर्यात नहीं हो पाया। ऊंचे भाव में भी दागी माल निकल रहा है। यूपी बिहार से जरूरी अच्छी लेवाली निकली है। लेवाली अच्छी होने से भाव में तेजी रही। पिछले एक माह में भाव में करीब 10 से 15 रुपए तक की तेजी आ चुकी है। मंडी में फिलहाल अच्छी क्वालिटी का माल कम ही आ रहा है, जिससे गिने चुने किसानों का ही माल ऊंचे दाम पर बिक रहा है। व्यापारियों के अनुसार बकरीद से पहले सप्लाई घटने और डिमांड बढ़ने के कारण एक पखवाड़े में प्याज 30 से 50 परसेंट महंगी हो गई। इसी सप्ताह बुधवार को नासिक के लासलगांव मंडी में प्याज का औसत भाव 26 रुपये प्रति किलो रहा, जो 25 मई को 17 रुपये था। कई थोक मंडियों में अच्छी क्वालिटी वाली प्याज की कीमत 30 रुपये प्रति किलो से ज्यादा हो गई है। दरअसल जून से मंडियों में आने वाली प्याज किसानों और व्यापारियों के पास मौजूद स्टॉक से आती है, लेकिन किसान स्टॉक बेचने से हिचकिचा रहे हैं, क्योंकि उन्हें उम्मीद है कि 2023 से 24 की रबी फसल में गिरावट आने पर कीमतें बढ़ेंगी। व्यापारी भी स्टॉक जमा कर रहे हैं, इससे भाव बढ़ रहे हैं। प्याज का निर्यात खोलने में हुई देरी का खामियाजा लोकसभा चुनाव के दौरान महाराष्ट्र में भाजपा एवं उसके सहयोगी दलों को भुगतना पड़ा है। आगामी अक्टूबर नवंबर माह में फिर से महाराष्ट्र में विधानसभा चुनाव होने जा रहे हैं।
ऐसे में प्याज के निर्यात में मिली छूट बरकरार रहेगी। प्याज का निर्यात लगातार होते रहने से स्थानीय किसानों को फायदा मिलेगा। हालांकि इस दौरान मंडी में प्याज के दाम में बढ़ोतरी जरूर होगी। महाराष्ट्र की प्रमुख प्याज मंडियों में गुरुवार को प्याज की आवक में सुधार रहा। सुपर माल का लाट दो हजार सात सौ रुपये तक बिका। प्याज में अभी एवरेज माल की लेवाली अच्छी निकल रही है। मध्य प्रदेश की अधिकांश मंडियों में अभी भी 80 प्रतिशत से ज्यादा दागी माल बिक्री के लिए आ रहा है। फिलहाल प्याज के खेरची भाव तीस रुपये रुपये प्रति किलो बने हुए हैं तक पहुंच गए हैं। वहीं mandi bhav 18 से 25 रुपये प्रति किलो तक है। व्यापार विशेषज्ञों के मुताबिक अगस्त सितंबर में प्याज की कीमतों में तेज बढ़ोतरी होने की संभावना है। उस दौरान प्याज के भाव पचास रुपये प्रति किलो तक पहुंचाने की संभावना है। पिछले वर्ष भी अक्टूबर में नवरात्रि के पश्चात देश भर में प्याज की कीमतें तेजी से बढ़ी थी। Bureau report, Market Times TV.